नमुतस्ष भगवतो अरहतो सम्मा संबुद्धस्ष बुद्धं पुजेमी धम्मं पुजेमी संगं पुजेमी स्रदालू उपासगुपाशिका तथा संपुर्णमानु भावरू आज मिती 2017 साल असार पास गते सुक्रवार को दिन बिहान नौ बजे दिखी 11 बजे सम्मा धर्म देशना धर्म कच्चा धर्म साक्चा धर्म को चलफल को रूप मा आमेले Facebook लाइफ मा तार्मेक कारक्रम को रूप मा आमेले संचालन गर दही आज पनी तेही सिल्सला मा व्यान यका 9 बजे आमे Facebook लाइप मा उपस्तीद भैसके का सौंँ तेसेले आज पने संपुर्ण स्रद्धावंत उपासक उपासिका तता दर्म प्रेमी मानो भाव भरलाई मा भिक्षूवी मलो आज विश्वसान्ति बिहार मीन भवन मा हमरो श्रद्धे गुरुवर भन्ते को विशेश मितिंग रहे को कारण ले सवबागी उनुपर्ने अवस्था लाइचाई मध्य नजर गरदे आज वड़ा मितिंग भायको रो विश्वसान्ति बिहार बाते हमरा श्रद्धे बोदिग्यान भन्ते को यो कोथा बाता ने ला अले कती धिला हुना गयको छा तैपनी अवा खासाई धिला ता नगला तैपनी अले कती धिला ता हुना गयको छा रव उपासको पास इका हरू आज पनी हमिले धर्म देशना को योडो विशे बस्तू राखे का छाँ बिहान हमिले पोस्पनी गरे शके का छाँ कि आजको हमरो तर्म साकत्सा तर्म देशना तर्म कच्या को विशे बस्तू बुद्धकालीन खतनालाई हमिले समाविस गरे का छाँ र विशेवस्तुकरूप मा चक्खु पाल नामक योड़ा बुद्धकालेन घतना लाई याँ प्रस्तुट गर्ना खोजिये कुछू विशेशत यो चक्खु पाल भन्ने जुन विशे आमिले उठाये का छू त्यो विशेमा विशेशत भगवान बुद्धले देशना गर्नु भयको सतिपत्थान विपस्चना ध्यान भावना लाई अभ्यास गरे रह। एक जना भीक्षू जसले विपस्चना धूर को माध्यम बाद आपनो जीवन लाई और हत्थ फल्सम्म प्राप्तगर ने जुन अवसर प्रदान जुन अवसर प्राप्तगरेर गए ती बिक्ती ती भीक्षू पची भीक्षू भहर गए का जसको नाम चक्खु पाल भनेर ग उद्धकालीन समय मा योड़ा विशेश कतना अरो घदे गुधियो यदबी विपस्चना ध्यानभावना अव्यास गर्दा खिरी आपनो मंक्ष चक्षू लाई पनी त्यागेर धर्म चक्षू प्राप्त गरेको संधर्म मा एस विशेलाई उत्थान गरींच कि यो संसार मा हमिले जन्म मरन को जुन भवचक्र मा निरंतर घुमदई फिरदई हमिले कयों जन्म मा हमिले येस्ता मंग्च चक्षू लाई हमिले कती त्याग गरेरा आई सके का छौं किसको लेखा जोखा हमी राखना सकते नूं तो बुद्धकालीन समयमा एक जना चक्षू पाल नामक भिख्षू ले यो संसारिक भवचक्र मा जुन मंग्च चक्षू हरो कयों मंग्च चक्षू हरो ले त्याग गरेरा आई सके अव यो अवसर को यो जन्नीमा आमिले धर्म चक्षू प्राप्त गरनू पर्च अनेरा आपनो यो मंग्च चक्षू लाई कुनै परवा नगरीकन धर्म चक्षू लाब को लागी धिरे थुलू योगदान धिरे थुलू त्याग तपश्या गरेरा अंट सवाले धर्म चक्षू लाब गरेरा गयेको विशेश कतना चा अज़ शबैको लागी योटा प्रेर ना को विशेश हुन सक्ष विशेश wisdom भावन अभ्यास करने योगी साधक साधरिका हरो कोलागी यो देशना आधर्सको विशेश बनन सक्षी अहारो बुद्धकालन समय मा बग Abgवान बुद्ध संग कर्म स्थान प्राप्त गरेरा क्यों भीक्षु हरूले आफ्टु जीवन लाई सार्थक्त लेयर गए विपस्ताना माध्यम बाठा तेसेले तेही कतना लाई आज मैं याँ प्रस्तुत गर्ना गई रहेको छु तब अरले सुरु देकी अन्त सम्म सुनी दिनो भयो भने एस देशना ले पनी तब अरले तेरे प्रेर ना हाउसला तब अरले प्राप्त गर्ना सकना हुँँचु कतना सुरु हुँच बुद्धकालेन समय मा योडा परिभार मा महा पाल रा चूल पाल नामक द्वेजाना दाजु भाई हरु थी रा उने हर को आमा वो हरु बिती सके पच्छी दाजु भाई महा पाल रा चूल पाल आपनो कर्मा अनुसार आपनो जीवन यापन गरी रहे को थी ओ त्यो समय मा बुद्धकालेन समय भायको कारण ले भगवान बुद्ध ले सारा सत्व प्राणा रुमा थी महा करूना चित्टत राखेरा वान ले गाउं गाउं नगर नगर सहर सहर मा गैरा बहुँजन हीत बहुजन सुखको निमित्त वाले सत्त प्रानी हरो को मंगल कल्यान को निमित्त अपदेश दिन हुँच एसाई क्रम मा एक दिन भववान बुद्ध को धर्म देशना सुन्न को निमित्त केई मांचे हरो मनमा स्रद्धा लेर आस्ता लेर गौरब राखेर भववान बुद्ध को उपदेश सुन्न को निमित्त गई रहे को बिला मां बातों मां महापाल नामक तेस बेक्ति ले ती बेक्ति हरलाई बातों मां बेद्दा खेरी वहां ले स्वधनु भयो तपाई हरू कहां जन लागनु भय को भनेरा महापाल ले स्वधना खेरी ती बेक्ति हरले के जवाप देता बंदा खेरी भुपावान बुद्ध ले देशनागर्ने उपदेश लाई सुनेर को निमिता हामी भुपावान बुद्ध को देशनागर्ने ऊबदेश लाई शूनेर। उत्तर धिन उदा खेरी महापालले पनी भगवान बुद्ध भूजन हीत भूजन सुख को निमित्त धर्ब देशना गरनू हुँछ भगवान बुद्ध संपुर्ण दुखवात अलग भयर परम सुख सांती निरवान को मार्ग देखावनू हुँछ सबय मान्चे अरो स्रद्धा आस्ता विश्वास राखेर उपदे सुन्न उन्च म मात्र किन अलग्येर बसुं मैले पने आज भवान बुद्ध को देशना सुन्न पर्ष भन्ने मनमा लेर एक दिन महापाल भवान बुद्ध को उपदे सुन्न दनौंच जुन भिला महापाल ले भवान बुद्ध को उपदे सुन्न होंच थिथि बिला धरी मान्चेहरो भवान बुद्ध को उपदे सुन्न को लागी धरी बंदा धरी मान्चेहरो चैंतरी जमगद पाईशंके को circuits महापाल ले पच्छारी बसे रभयबनी बाहं बुद्द कोई देश न्यवज versuchen भयो अंद मतले अर्योए अनता सर्वग्य होनवन्च sind शबय को मन लियां बूजे र अवस्था लए बूजे र परिष्थिती लैप बूजे र भाहग बुद्द ले देशनागरोंच बहुआन बुद्ध ले महापाल त्यों व्यक्ति को परिस्थिती अवस्तालाई सबई बुजेर बहुआन बुद्ध ले तेयां देशना गड़नों भयो अनित्ते दुख रा अनात्मा को विशेमा अनित्ते भनेपशी तपैं हामी सबय लाइ था चा कि यो संसार परिवतन सील चा कुने पनी परान भयका रख प्रान न भयका अरेक चीज बस्तोरों पनी के चात बांदा खेरी परिवतन सील चा अनित्य चा यो हर हमेशा आफ़ाई मा परिवतन भयर जाने सबाब को चा र हम्र পোমৃতু বোয়ে আদি ইত্যাদে জস্তেই অনে শ্বই সত্বান নে হরু পনি আখের্মাং সংসার মান ন্ত্বায়ে ভেয়ে ব্য়ে পনে সাই चाया तपई संग प्राण नहीं होस या चाये तपई संग प्राण न भय कुछ चीज बस्तु नहीं किना नहोस सबय को निट्य ता भन्ने होँदाई न सबय अनित्य नहीं सबाब भय का हुँँच तेस्ते गरे यो संसार मां आमी जन्म ली सके बची आमरो जीवन मां सुखाई मात्राई चाओ भन्ने कुराता होँदाई होँदाई न रो यो सुखा भनेरा ली नहीं कुने पने विशेवस्तु पनी चाया जीवन प्राप्त गर्नु या चे पंच इसकंदले ग्रहन गर्नु नहीं एक प्रकारले डुख नहीं ग्रहन गर्नु सरह उन्छ तेसरी भागान बुद्धले अनित्य डुख र अनात्मा स्वाब को बनी देशना गर्नु भयो म मेरो भन्ने कुने बनी चीज है ना यो संसार मा तन दौलोट श्री संपति इस्त मित्र छोर्रा छोरी आफंत हरू पाई बाई निस है ना संतान परिवार इस सबय चीज हरो म मेरो भने र हामिले ग्रान गर्न सकने अभस्ता कुनी पनी सयम stump एकना एक दिन हमिले सबय लाए क्या गेर जान पढ़क्ष यो चीज मेरो हो यो चीज मलाय हो यो चीज मह हो भने रisters यहां कुणे पनी सीज comments आपने बंने भाव अत्त भाव कुणे मांपने आमिले राकने सक्ताई ना किनत बंदा केरे यहां आपने सबाब अनुसार परिपतन फहीर हने यो सबाब धर्मा हरो को लहर मा बगिरे को यो संसार मां हामिले म मेरो बंना थालियो बने त्यों डुखको विजारो पन हुन छा अरू तो अरू आपनो शरीर पने हामिले मम मेरो भनेरा लेरा जाने सकने अवस्ता छाई तेसे ले सवय कुरा हरो चाई अनात्मा स्वबाब का छन भनेरा भगवान बुद्ध ले अनित्य दुख अनात्मा को धर्मदेशना गर्णो भयो प्रत्यों देशना सुननु भयर महापाल एक किसिमले सोच मा पर्णो भयो भगवान बुद्ध को उपदेश सुने सके पची महापाल ले विचार गरे भगवान बुद्ध को उपदेश कती महान चा कती सुद्ध पवित्र चा शंसार को सभाब धर्म लाई उजागर गरे रा त्यू सभाब धर्म लाई स्वीकारे रा सही माने मा यथा भूत रूक मा पर्तमान मा जिवने जुन कला वानले जाई देशना गर्णो छो तेसे ले यो संसार को जुन सभाब अनित्ति दुख अनात्मा सभाब लाई सच्चके बुजनको निमित्त जान्नको निमित्त रो अनित्ति दुख अनात्मा सभाब भंदा माथी उत्नको निमित्त ग्रस्ति मा बसेर मैले यो धर्मलाय लाब गर्ना सकिन्न यो धर्म लाव गर्न को निमित्त मैले अब ग्रस्ति लाई त्यागेर प्रबजीत भाव ग्रहन गरेर भगवान बुद्ध को सरन्मा पुगेर मैले अब अनिति दुग अनात्म भंदा मात्य उतना सक्नी भाव लाई प्राप्त गर्नु पर्च वन्ने मनमा महापाल तिस्तु पाव उतना धालिय। किन दवन्दा खेरी यो संसारिक माया मोह मा वसी रहुन जेल जत्ती सुके अनित्य अनित्य भने पनी जत्ती सुके डुख भनी रहं दाखेरी पनी जत्ती सुके अनात्मा भनी रहं दाखेरी पनी त्यू विसे लाई आमीले अंगालणू पर्ने अवस्था भई रहाँचुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुु तेसेले चक्खु पाल ए त्यो यो चें महापाल चूल पाल भनेर छ अब महापाल चें डाजू चूल पाल चें पाई महापाल ले भावान बुद्ध को उबडे सुन्नु भयको अनित्य दुख अनात्मा भयपची यो धर्मले लाब गर्णको निमित्त मैले अब प्रवजीत ने अनुपर्च प्रवजीत भयपची मात्र येस्ता अनित्य दुख अनात्मा भाता माती उथेर मैले चें आपनो जीवन लाई साथ खक्तुलावन सक्णे चा बनने मनसा ब्यक्त मनमात्यस्तो भाव उथेर उसले भवान बुद्ध संग क्ये प्रात्ना गरेता वन्ना घेरी भवान सास्ता मैले अजूर को उपदेश सुने यो संसार मा तन, डौलट, श्री, संपति, इस्त, मित्र, साथी, भाई कोई पनी आपनो भन्ने चाईना येती सम्मगी आपनो यो शरीर पनी आमिले त्याग गरेर जानो पर चा यो आमिले ग्रहन गरेरेको यो शरीर पनी आपनो बन्ने चाईना तेसेले भवान सास्ता म पनी भवान भुद्ध को सरण मा आयरा प्रबजीत भायरा यो अनित्ति दुग अनात्मा स्वभाब बंदा माठी उटना सकनी धर्मलाय अभ्यास करना चाहांचू मलाय पनी तपाईको बुद्ध सासन मा मलाय प्रबजीत बनावनु होश्र प्रबजीत भायरा नाई मैले ये स्थर मले अभ्यास गरने चू बने रजें त्यो महापाल ले भवान बुद्ध ले प्रात्ना गरे त्रो भवान बुद्ध को सासन मा सबै लाई स्वागर्चा जसरी योता सागरले सबै नध्य हरुलाई स्वीकार्द च तेसरी नाई बुद्ध सासन मा जसले श्रद्धार राखेर प्रबजीत होने इच्छा गर्द च मनसाय बेक्त गर्द च ती सबै बेक्ति लाई भवान बुद्ध ले श्वीकार्ण उन्छ थुलू, सानो, उच, नीज, गोरो, कालो, आदी इत्तियादी कुने पेनी भेदभाव रहन दाईना बुद्धशासन मा तरह योटा खेय रहन जता बंदा खेरी, कुने पने प्रभजित उन चाहाने ब्यक्ति हरो ले चैं ब्रभवान बुद्ध बंदा महापाल येदी तीमी बुद्धासासन मा विक्षु भयर यो धर्म को अभ्यास गरे रहा आपनो जीवन लाई सातक तुल्याँन चाहन हुन छा पदे ती मिले कसाई संग अनुमति मागनु परने कोई चन भने ती व्यक्ति अरुसंग अनुमति लेरा आउनु भनेरा भाववान बुद्ध ले महापाल लाई आज्याँ गरनु भयो अब महापाल को घरमा आमाववा अरो विदी सकेको कारण ले गरता खिरी घरमा दाजु भाई बीजाना मत्रे चन महापाल रा चूल पाल महापाल ले भाववान बुद्ध ले प्राहत्ना गरे भोशास्ता मेरो आमावववा भन्ने संचार मा चैन वाहार विदी सक्नु भयको छ अब घरमा बागी रहेको मेरो भाई चूल पाल एक जना मत्रे चन तेसेले सबय चीज हरो व्यवस्ता गरेर पाईसंगमा अनमत ही मागे राऊंचू बुद्ध शासन मा पिक्सुत्तो प्राप्त गरी तपनल देशना गरनु भयको अनित तिद्धुक अनात्मा सभाग को यो धर्म लाई मा अवश्य अव्यास गरने चुब आउगान शास्ता बनेर महा पाल गर्मा आयर आपना भाई चूल पाल लाई क्ये भनेत वन्दाखेरी भाई चूल पाल आज मेले भगान बुद्धोको उपडेश्वने भगान बुद्धले प्रस्त रूपमा इस्पश्त रूपमा वहले देशता गरनु भयो कि संशार अनित्य छू डुखा छ अनात्मा सभाग चूल यो त्रे लक्षिन ले यो त्रे लक्षिन शभाग ले ग्रहन गरियेको यो संसार मां हमिले आफनों जीवन लाई सार्थक बनावनों को निमित नित्य थानेरा हमिले दुखों को बिजारोपन गरी रहेका छों शुख थानेरा हमिले दुखों को बिजारोपन गरी रहेका छों आत्मा ठानेरा हामिले दुख को विजारोपन गरेका चों रय यानी यो भवचक्र संसार मा हामि घुम्ने योडा जे बातों हामिले तयार पारे रहेका चों भाई चुल पाला मो यो संसार को भवचक्रवात मुक्त भाई को निर्वान धर्मलाई सच्छाटकार गर्ना चाहांचु। अनित्य दुख अनात्मा स्वभाब बात माठी उठेर निर्वान धर्मलाई सच्छाटकार गर्ना चाहांचु। पुना पुना यो संसार मा जन्म लेर, पंच इसकंड धारन गरेर, दुख को साधर मा दुबेर, बार बार यो संसार मा जन्म हुने, बुरा हुने, रोगी हुने, मरन हुने, साथ साथे, प्रिये ब्यक्ति हरसंग भियोग हुने, अप्रिये हरसंग संग्योग हुने, मन ले चाहे को चीज अर पुर्ण न हुने, यसता विवीदस दुख अर बाट सधा को लागीम, मुक्त हुना चाहांचू, एचूला पाला, बाई, आमरा माता पिता हरु ले, त्रू स संपती, जोर जान गरेर गये तरह हमुरा माता पिता हरुले, बिदेर गयलेस, कुने, पनी तनसंपती, एग पैसा, पनी तनसंपती ले रहा गये, सब्आ। संपतीला, ये, संसार मा, की गरेर गय, त्यागेर गये बाचुन्जेल तित्रो दुखा कस्ता गरेरा रगत पसीना बगायरा कमायेको त्यो थनसंपती आखिरत सबाई बिना काम को चीजबस्तो ज़स्ताई त्यागेरा गए कुनाई पनी लीरा जाने सकने अबस्ता रहे नर सब त्यावाई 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 त् मलाई भाईले अनुमति दिनूस जती पने तन संपति हरुचन तन संपति सब भाईले चैं आपनो भने रा थाने रा त्यो संपति लाई जस्तो इच्छाच हट्य शरी चैं अचलाउदापनी हुँचा मैले तन संपति सब भाई को जिम्मा लगाए रा मजय बुद्ध सासन मा पैक्षूभयर जाने चुझ महा प्छालल वे भाई चूल पाललाई तेसरी कूरा गर्धा खेरी भाईले क्ये भन्यμεं थासतों दाजु तेसरी पिक्षु भायर बुद्ध सासन मा अभ्यास गर्ने कुरा न गर्नुस धर्माई गर्नु परच भने आमिसंग प्रसस्ते तन सम्पति हरो छन्द तन सम्पति लाई तपायले प्रयोग गर्नु भायर। ग्रस्ति भायर पनी तपाय ले धार्म कर्म गर्ण सक्नु भन्छ एसे ले एक्षू न बन्नु होला ग्रस्ति ने भायर यो संपति लाइक प्रयोक गरेर पुन्य आर्जन गर्णूस पनेर भायले दाईलाई बार बार अन्रोद गरे बार बार अन्रोड गर्दा खेरी पने महापाल ले आखिरत अंतिम रूपमा निर्णे गरेरे चाड़े कि भाय तेसो न भन्वाण भगवान बुद्ध को त्यो पवित्र विमल निर्मल त्यो धर्मलाई अभ्यास गर्ण को निमित्त मैले ग्रियस्ति भायर ते धर्मलाई सम्पूर्ण रूपमा प्राप्त गर्ण सक्ने मैले चाई देखी न चाड़ो भन्दा चाड़ो डुखबात मुक्त भायर निर्वान धर्मलाई सच्छाटकार गर्ण को निमित्त प्रपजित भायर भिक्षुत्तो ग्रण गयर नै त्यो धर्मलाई अभ्यास गर्ण सक्ने देखेर नै मैले अंतस भिक्षु हुने निर्णे गरेरा आय को छो भ भाय तिमीले चेहीं बाडा न द्यो जति बनी धन संपति हरो चन सबई तिमरो अधिनमा छाड़ेरा शबई चीज तिमीलाई त्यागेरा मा भिक्षु बन्न जान्चु भाय मेरो मारगमा बाडा नगरा भनेरा अंतस महा पालाले चूल पालाला अंतिम निर्णे अनुसार भ इच्छा दाई को त्यो चाहना दाई को त्यो लच्छ उडशे मा बाडा न गरनी बाडा न पुर्यावनी विचारले दाईलाई के भन्नु भय तो बन्नागेरी दाई महापाल तपाईले संचे के प्रबजित भयर विक्षु भयर बुद्ध शासन मा अनित्य दुक अनात्म और बत अलग्वखैको निर्वान धरमलाई अभ्यास करनी नि थाना सकनु भैको ने झाले g नाडा न आउश्око तपाईले दाईले के भन्नु भयाता बन्ना केरी ? अ अन्या बहुक्सु भयर गयता पनी दाई मैले पनी ग्रस्ति भायर पनी मैले पनी धर्म को निर्वा गरेर आपनो जीवन यापनो गरने छू तपाईले प्रभजित भायर धर्म कर्म गरेर आपनो जीवन सार्थक बनावने तपाईले चाहाना गरनो भयो तपाईको चाहाना पुरावोस कि तपायाने जिम्मा दिनु भय को यो श्री संपती हरु लाई प्रयोक गरेर आवश्य पनिमा तपायान लाई पनि सोयक गरने छु रा धर्मकर्म गरे र मैले पनि जीवन यापन गरने छु भनेरा दाजो भाई ड्वी जना मद्यमा एक जना दाजोचे प्रबजित भयर गये और अरको भाई जये अब धर्मकर्म मां लागे र बसे और अंतसा आफु संग भयको सारास तनसंपति लाई क्या गेर सबई तनसंपति पाई चूल पाल लाई जिम्मा लगाए र सबई बंधन बात अलग भयर बंधन मां बाधिये को उनुण न योड़ा खुल्ला आकास मां उर्णी चराजस्तो स्वतंत्र भयर प्रवचिर उनुपर्च कुने बने तेस्तों बंधन मां बाधिये को चा बने त्यों फिक्षू बनन सकताई न त्यों बाधिये को कारले गर्दा केरी जुन लथ्थे अनुशार भगवान बुद्ध को उपडेश सुनेकाती महापालले प्रवचित हुने निर्ने गर्दै पाईलाई सबय को जिम्मा लगाये रहा महापाल भिक्षू बने न भवान बुद्ध को सासन मां भिक्षू बनी सके पचि गुरु हरुसंग आचारे उपच्छाय हरुसंग पांच बर्ष सम्मा बुद्ध सासन को भिविन्न नेम नीती हरु सबय शिकी सके पचि पांच बर्ष सम्मा गुरु हरुसंग बसी सके पचि भिक्षू हरुले आफनो बाटो लाई तय गर्ण पाउच र गर्णू पनी पर्ष किनता बंदा खेरी पांच बर्ष सम्मा आचारे उपच्छाय हरुसंग बस्नू पर्ष को कारण के उता बंदा खेरी जती पनी बुद्ध सासन को भिशे बस्तो अरुचन निती नेम हरु अनुशासन आदी ती त्यादी अरु वंचन ती सबय लाई पांच बर्ष को समय मा सबय कुराहरु लाई शिकी सके पची योडा जाए तालिम प्राप्त भयको मानिन चा तेस पची आफनो मार्गत्ताय गर्न पाउच तेसरी महापालपने आफनो गुरु आचारे उपच्छाय हरुसंग पां नेमनिती हरो सबय शिकेर बुजेर जानेर अभ्यास गरेर लिये एसपची एक दिन महापाल भगवान बुद्ध काहा जानु भयो रा भगवान बुद्ध लाई महापाल ले स्वद्नु भयो ये स्वद्नु भयोता बन्दा घेरी भवान सास्ता तपाईको शासन मां कती वता धूर हरुचन। तपाईने धूर भनेको के वता बन्दा घेरी मार्ग भनेको धूर भनेको योडाचे मार्ग अभ्यास गर्णे विृरे भनेको तपाईको बुद्द शासन मां कती passat धूर हरुचन भवान सास्ता बनेर महापाल ले भवान बुद्द ले हश्वदे भौवान बुद्ध ले महापाल ले क्ये वनेर उत्तर देता बन्ना केरी हे महापाल बुद्ध सासनमा भौवान बुद्ध ततागटको सासनमा त्वीता मात्रे दूर चन योता धूर योता धूर, ग्रंथ धूर, और को धूर, विपस्चना धूर महापाल ले भवाण बुद्ध ले स्वदे भवाण सास्ता मलाई बुद्ध सासन मा भयको यो धूर हरुको यो मारग हरुको यो अनुसासन हरुको सही रूप मा पूर्जा रूपए अभ्यास करना चाहांचु तेसले यो ग्रन्थ धूर भनेको र विपस्षना धूर भनेको क्यो हो मलाई बुद्ध जिनू बने र महापाल ले भवाण बुद्ध लाई अनुरुद करे भवाण बुद्ध ले महापाल लाई समझाए ए महापाल ग्रन्थ धूर भनेको भगवान पुत्तले देशना गरी राखे का सम्पूर्ण उपदेश हरूलाई सुने र, जाने र, भुजे र, अध्यन गरे र, लिने कार्या लाई ग्रन्थ धूर भनिन चवने भगवान पुत्तले देशना गर्णू भयको त्यों उपदेश हरूलाई अनित्य दुखा अनात्मा सवाब हरूलाई जाने र, भुजे र, यो जुन शरीर छ, यो शरीर लाई विपस्चना ज्यान को चक्छूले उत्पटी बिनास उदे ब्येको जुन सवाब धर्म हरुच त्यों सवाब धर्म लाई जानने अब्यास लाई विपस्टाना धूर भनेर भनींच भनेर भाववान बुद्धले महापाल लाई भने योता ग्रंत धूर भनेको के रहे चता देशना गरी रहेको जती पनी जुना गर भनेर जूराण दमे़ से गर्म लाई भनेर था जुन गरी वाई जोंगलाम फर्म फिचकनेरी योदस् Там having Что seven उदे ब्युद्ट में mercury के शोभाप अक устgy बाँ को दानी प्यास पद दुद्धने मह प्यासा अक का कर दोख दोखिंम नावियान दोगे वह सेका हुआ Hehम झौन क लिशे बना इक शुत खिंफ का कि पड़ा थ्यख़ ते शरी बुद्ध शासन मां ड्विता धूर रहे चा वनने कुरा महापाल थाप आये पचि योड़ा चाई अध्यां अध्यापन गरने योड़ा चाई ग्रंध धूर को तियो मार्ग भयो विपस्चना भने को चाई अब चाई ध्यान-भावना अभ्यास करनी विपस्चना अ बित्र यही द्रीता धूर हरुमात्र इचन अनिसके पची महापालले भावान बुद्धलाई के प्रात्ना गरेता बंदाखेरी भावान शास्ता मत बृद्ध अवस्था मा प्रबजित भायका मैले यो ग्रंत धूर को अभ्यास गर्न मलाय कथीन हुँच तेसेले मैले विपस्थना धौर को अभ्यास गर्ने मनमा थाने विपस्थना धौर को मार्गमा मा लागने छू ग्रंत धौर को मार्गमा मैले अवा लागना सक्की दैना वलाय किना भंदाखेरी अवा मेर उमेर बड़ी सक्य को कारण ले गर्दा खेरी यो अध्यन गर्ने और यो शीकी रहने यो अध्यापन गरे रहने क्यों छेत्र भंधा पने शाच्चे के यो पंच इसकंदला ये था भूद्रुप मा जानने जुन चै अभ्यास्च जसले विपस्चना धूर बने चा भगवान शाष्था माचाइ ग्रंत धूर भंधा पनी विपस्चना धूर को मार्ग मां हिन चायँ चू तिसले भगवान शाष्था विपस्चना धूर मां लागवने विएक्षो हरूलाय तपंवाै ले कर्माय श्थान प्रदान गरे दिनू कला जून कर्माय स्थान अनुसार मायले ढемуावनाको अभ्यास्च गरे र विपस्टना धोर मारगमा लागने छू पनेर महापाल अले अवान बुद्ध लाए प्राह्तना गरे पनाय को मतलब क्योता बन्ना खेरी अवा महापाल जें विस्तारे अवा उमेर पुगी सके को कारण ले उमेर पुगी सके पचि मत्रे बुद्ध शासन मा भिक्सु भय को कारण ले गदा खेरी संपुर्ण दुखा बात अलग भय को निर्वान धर्मलाई साच्छाटकार गर्नको निमित्त अवा उसंग तेरे समय चैना भन्ने महसूस गरे रह नहीं उसले की स्वत्यता बन्दा खेरी यो विपस्ना धूर मार्ग नहीं मेरो लागी उत्तम मार्ग हो भनेर भगवान प्रमश्थान बनेको मतलब नए त्यान कसरी गरने शुरू देखी त्यान लाए कसरी अभ्यास गर्दे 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 अंट शचैन निर्वान धर्म संब्साध्याओ निमित्त जून मार्गउ महा पाल इकनल कर्मरिष्थाली अबयोंत्यू भिषावर क्सकाइए। टत्युमेली जन्माब्य। बुद्ध ले कर्मस्थान को रूप मा दिनु भयो रच्छु ए र महापाल पने पहवान बुद्ध को कर्मस्थान प्राप्त गरेर आपू संग सत्थी जना भिख्षु हरु सहित योडा बस्तिमा गयर कर्मस्थान अनुसार बस्तिका श्रद्धावान उपासक उपासिका हरुले श्यवा गर्दई गराउंदई महापाल प्रमुक अरुभिख्षु हरुले कर्मस्थान को अभ्यास करना थाले मैले यो अले कदी सौटकट मा भनी रहको चुए समय न भ्यावला भने रर तो त्यों बस्ति मां पुगी सके पची त्यों बासिंदा हरुले पने विख्षु हरुले अतिने श्रद्धा आस्ता गौरव राखेर आवस्षिक रूप मां सबई चांजों बाजों मिलाए कि एटी सम्मा मिला आएक अब त्यरे विख्षु हरुले आरद इहां ब्याश गर्ना आई रहको उना ले त्याहां का एक जाना बय दिलेपनी क्य भनेता बंदा केरी भनते तपाइं हरुलाई याहां बस्त नों हधा केरी त्यान अभ्यास गर्ना प्रतिकुल असर्वाई भ अवश्य मलाई सम्जुन होला मचाई बाइड्य को काम गर्चु तपाई हरलाए तेस्ते इस्वास्ते को समश्या बाइड्य अवश्य पनी श्यवा गर्नेचु बनेर बाइड्य हरु बनी श्रद्दार राखे राववन तीचे महापाल बिख्षु प्रमुग अरु बिख्षु हरलाए श्यवा को लागी आधिर भाई सबई चाजबाज अरु मिली सके को त्यों अवस्था माँ महापाल बिख्षु प्रमुग अरु बिख्षु हरले बाग्वान बुद्ध ले द्येशना गरनु भयको कर्म स्थान अनुसार अभ्यास करना थाली राव्यास को क्रम माँ महापाल ले अरु बिख्षु हरलाई बिख्षु हरों बग्वान बुद्ध ले द्येशना गरनु भयको कर्म स्थान अनुसार अभ्यास वसी रहने हिरी रहने लेती रहने यो चार वता अभ्यास लाई नहीं चार इरिया पॉट पने रहा पने जाएं अब महापाल लाई जाएं इस तो योड़ा जाएं अभ्यास गरने मौका मिले को चा तेसाई ले कुणे बनी समय खेयर नभाली को न मैले यहां बसता खे nutrी बरसाभास को समयमा वहां और त्याаров पूगनु भईको हो बर्षाबास बने को तीन मैना को लागी बर्षाबास बसने चाएं बुद्धशासनमा परमपरा चा ती चाएं साथी जाना पिक्षु हरो पनी बर्षाबास को लागी योदा बस तीमा फुगे गुतियो पर महाबाल ले की स्वचेता बन्ना खेरी यस्तो योडा चाएं सिवागरनी उपासक उपासिका हरू जुरेको समय मा मैले समय एक सेकन पनी समय ले खेरन फालेकन मैले चाएं बिपस्चना अभ्यास गरनू पर्चा वनेरा मन मा चाएं योडा अडिस्थान राखेरा उसली की गरेता बन्ना खेरी ये आउसो हरू अरू भिक्षुअर ले सम्मधन गरेगु बायो मैले यहां तिन मैना बस्ता घेरी मैले तिन वता इर्यापट मा मात्रई बसे र पावान बुद्ध ले डेस्थना वर्णू भ्याको कर्मेस्थान ले अभ्यास गरनी अडिस्थान गरे तिन वता इर्यापट बनेको मात्र बस्नी उठनी र हिन्नी बनायको मतलो बसे र ध्यान गरनी तेस्थपची अब हिन्नी बनेको एक थाम बट और को थाम माचे चंकरमन ध्यान बनी च तेसलाई तेसलाई महापाल बनी चंकरमन ध्यान गर्ने र उथी रहने तिन वता इर्यापट मा मत्र बसे र ध्यान भावना गरनी कईलेपने नसुतनी कईलेपने नलेटनी यो बर्षावास भर मैलेयोता तिन वटाइड इडिया पत्मा मत्र भशेर ध्यान भावना गरने अभ्यादिस्थान गरें महापाल ले कहिले न सुटिकन अवा रातीराती पनी अवा न सुटिकन अवा विपस्णाक ध्यान अभियास करना थाले अब अरू भिक्षु अरू चाहिं चारे वथा इर्यापट मा बसे र अव्यासगर्ण थाले महापाल भिक्षु ले चाहिं शुते र भसने लेते र भसने जुन चाहिं इर्यापट को योटा इर्यापट पर्श त्यो चाहिं कई ले पनी प्रियोग न गरेका न जय ले पनी राद दिन चाएं अब त्यान मा बसे द्वी मैना जत्ती को समय बिती सकता खेरी अब कई ले पनी नसुत ने भय बची कि खाली बसने इनने रा उभीने शुतने योटा जुन इर्या पर्चा त्यस्लाइक काते रह यही मोगा हो मयले जाएं अभ्यास गर्ण पर्चा बने खूम मेनद गरे राप्यास गर्यों राद द्वी मैना जत्ती को समय बिती सके पची चक्षू पालको आखामा समस्या देख थालीओ आखामा समस्या देखिना थालीओ आखाब पीरो भयो रागाबात आशो चर्न थालीओ कि ऐसरी आखाबात आशो चरेर अब दुख भयको अरू भीक्षू हरले देखे पची महापाल भीक्षू लाई के भनेत बन्दाखेरी पन्थे येस बस्तीमा एक जना बाईद्य पने हुनोंच जसले तेरी मांचे अरो संगई बस्ता खेरी रोग को भय आयो गने मैं ले शेवा गरने छू अनेर बाईद्य उपासकले प्राहत्ना घरेको आवी सबाईलाई थाच यो समयमा तपाईं को यो आखाको समस्या भय को कारण ले गरदा खेरी तेरी वाईद्य लाई हमिले चैंग अउस्वती उपचार को लागी शेवा गरन को लागी अबसर दिनों पर छा भनेर आखिरत तेरी वाईद्य लाई शम्जेर वाईद्य लाई बोलाएर यो महापाल ते वेख्षुलाई उपचार गराउन लगाईयो यहनो जाई विस्तार यहनो जाई कस्तो राम्रसंग यो कठाचांच पचे वेख्षुलाई उपचार गर्न लगाईयो बेख्षुलाई उपचार गर्न को लगाई रह बैद्यले बनी ओहो आखा चर्ण अलिक दी समश्या वहिसाके को छ यो आखामा ऑसदी राखनी राखे पची यो रोग निक होँम्च चिन्दा नगर्न वला बने रा तेस भीक्षु ले पनी तेस ते बैदी ले पनी भीक्षु हरो लाई आश्वासन दिदै वहां ले आउसदी पनी बनाई दिये तर त्यो तेल हरो तताएर जुन चैन नाकमा आखामा आखामा चैन त्यो भायपनी नाकमा राखेर यो आखाको चैन उपचार होने जुन प्रभिदी त्यो बैदे संग थियो त्यो आउसदी उपचार गर्दा खेरी चैन और सुथे रहा है आई आउसदी प्रयोक गर्दा खेरी सुथे रहा होती प्रयोक गर्णु पड्धियो तर महार पाला भीक्श कोच आइन कस्तो अधिस्तान थियो ता वन्ना किरी टीन महीना संब्मक कहले पने न लेटनी, न सुटनी वणने अधिस्तान थियो त्यसले महापाला त्यों अउसदी जुन बाईदले दियेको जुन अउसदी छो तियो आवसदी प्रयोगर्णा खेरे न सुति कन बसेर मात्रे आपनो यो नागमा अब जुन जुन आवसदी अरू चन तियो सब दियेगो तियो आवसदी चैने आवसदी लगाउनु परने तरत महापालविक्चुले आपनो अधिस्तान विग्रेलाब अने र सुतेर तियो आवसदी प्रयोगर्णा भय ना बसेर नहीं उठेर नहीं इरेर नहीं अवा आवसदी प्रयोगर्णा भयो तेसरी आवसदी प्रयोगर्णा खेरे तियो आवसदी ले काम गरे नौ पर पहितेले भीक्छु महापाला लाए पंते तपाइको रोक्सांत भायको छाई ना बनेर स्वत्न उद्धा खेरी अहां मलाई चाहिए रोक्सांत भायको छाई ना पाणेरा बनन भायो तिसरी भाईदिले स्वत्न भायो कि मैले ध्यको आउसादिले पक्काई यो चाहिए रोक निकोई होनो पर ने थियो तर यहां चाहिए रोक चाहिए निको भायरे को छाई ना भाणेरा बनन भाईदिले बन भाई वाई यो तपाएले मैले जुनद्रेको आउसादि she ये शुदेर तपहें ले लगाउनों भयको गरा, भनेर वईदेले स्वद्न उंदाकेरी, महापाल प्रेक्चुले के पने जवाब दिनू भयनौ आखा थिक छा, भनेर श्वद्न भयो वने चाहें, ठीक छाहें ना, निको भयो वनेर स्वद्न उंदाकेरी, निको भयको चाहें, संचो भयो वनेर स्वद्न जवाब दिनू उंतियो। संब्धाने के सामेश बिति गया पताई भाuko टेर ले पाल के ककणाहना वाने करी छ जाब देने सोंद दर्व्योसा उनल्जे की जाब द तुंत पालका आव सेचिताना उनलकापने के कहले शरा मैं ले दियेगो यो आउसादी सुतेर लगावनु परने आउसादी वहां ले सुतेर लगावनु भयनु भला की नो सुतने अवस्ता पो नमिल्यो की भनेर जैं बैदेले महापाल विक्षु बसने इस्थान मा गयर हेरटा कीरे मात्र तिया बसने र उतने चंकरमगरने इस्थान मात्राई छा मजाले सुतने ओच्छान ठेना अने चक्कुपाल ए तियो बए दिले के सुतनु भयता बंदा केरे ओहो पनते को जुन भसने स्थान चाए वास माता बंते को लेते जाने यानिकि षुटने औच्छाने शाईन भने पंते ले सुतेर लगावनु परने यह ऑउसरी कर लगावन सहता पक्कैपने वहां परशेर या उठेर नहीं आउस्दी चे प्रयोग गर्णू भयो होला, तेसे ले यो आउस्दी ये जती काम गर्णू परने हो, तेयो काम गरे नौ। किना ता बंदा गेरी सुदे रह यो अवसदी लगाये को भये उआ को आखाता निकोई होने पर ने थिए। चिं कच मोधी हम और स्विक्राद स्वाइबू शंगिंते विण तबी को कुर घुअ और समक्राद स्वाई व्हकिनातों वायों ठापाउनू भयो, वाय λλाला, वाय मढ vazash OUT बनुद दो किThis आउसाधी के भना लेफे दिए, वाय ठापाउन भयो, वाया पतिए, पत्रवार धाउनु घेले महा बनी कि भुन को बनुद अन्तिले महा घवा पाल वीद्विक्षु लाई अंत सक्किये भन्णू भयत भन्दाग्यरी बार भन्दाग्यरी पने अउसती त्यों शुतेर ननलगाई दिदाग्यरी आखा न्यको उनूको सातो चंजन भलजेर आएको दिखे बचि भाइदे को वाइदे ले यो चक्कुपाला भन्दिले यो शुदेर यो रौसटी लगाऊंँ तीजरे अब रौसटी लगाऊं ते जशरे लगाऊनु परमने गैस्पर नमाओं नम्никलाओं किसे यूदे कने पाइदे ले वाईदे को आउसदी ले यो काम गरेन भनने चाएं योड़ा तेस्तो बानसवाई मा पढ़न ठाल चा तेसे ले त्यो बईदे ले बन्दे ले क्ये भननु भयता बंदा खेरी बंदे तपाइं को चाएं आवा सुतेर लगान पर ने आउसदी तमयले शुतेर लगान भाएन आ आउर ऐ यो आखाको यो रोक चाएं करिसरी Kṛṣṇa क्येळा हो ड blender तमयले यो वैडे का आउसदी प्रयोक्व गरें को बनेया और कासा इलानना भनन धीन छाएं थ्ली के रिक किले मेरी वहांiert खेरी अफवा भाइलिन छा तेसे तपने ले जैं मियरो आउसरी प्रयोक गरेको बने रचाएं न वन्न वला बने रचाएं त्यो बईदेले त्यो समय देखी महापाला त्यो भ्यक्षु को आउसरी गर्नाने छाड़ी दियो किना तो भंदा केर त्यो गरें वे इसारी चे शुतेर लगान परणी और आउसरी लगाय न बज़ता भ्या toothpaste जरले काम्ति करते करा रहां थो अंतसर कित्सा त्यो महापाला कित्यों प्यक्षुले कि स्वाच तर्फे ँदु अभदा केरे 10 इंद में तिन मैन सम्म मजुन अधिस्थान गरे यो बर्शा वास्को समय만 तेसरी अधिस्थान गरेको अनुसार महले जयान मैले सीमय यह आउसदी प्रयोग कुका doctor अभस्था भन्दा खेरी पनी चकखु ए टियो चाहे महा पाल तुमिले जुन यो अउसदी शेवन गरे रहा आईना जुन आउसदी लगा रहा प्रयोक गरे रहा यो मंसक चक्छु लए ठीक पार नो उत्तम चकी जुन तिम ले अधिस्थान गरे अनुसार आपनों अधिस्थान लए पूर्ण गरे र धर्मचक्ष लाब गर्ण उत्तम छ पने र आफईले आफईले प्रस्ण गर्दा केरी जोज महापाले की उत्तर पाय ताव बन दाखेरी कती कती जन्म जन्म आयना मेले चे यह शरी आपनों आखाले अं योगन बुद्धा लई उपडेस्व पनी आपसवर पनी पाये को चुछ रुखान बुद्ध को 사सन मा विभ्षू हुने आफसर पनी पाये को चुछ में आज बिपश्ब बुद्ध माइट साय मिली अभ्यास करन पाये को चु کرे mood चकह पालने जस्तो सुटे ट्यों चैने बैद्धियले सुटेर यो लगावन परने आउसदी भनेर दियेता पनी, आपनौ अडिश्थान ले न भिगारे कने, तीयो महा पालविग्षु सुले आखिरत तो आवसादी शुतेर न लगाए को न आफने अडिस्ठान लाईने शुरूख्या गरे टेसरी बईतेले पनी अब आफूले बने जस्तौ उपचार गरे मत्रे आखा निको हुने अब आफुले बपने ज़स्त उपचार गरुण आखा को रौक्ट निकों नॉक्त नॉने टेखे रएदि तके र हुग रहां धी सिद्य को आउसरि प्रयोक गर नूबहेटं लीज रहां ब楽स्त मतमें आशस्णतर खल समस करो मतंे तेहि रात मा राद भरी कि त्यों महापाल्य से बशेर थान बसंताई करें टयों आउस्थी तो बसेरत इंद बसेरत निए बसेरत यूज गर्णा के तो कुने बभनी अँज़ान अशर करें वहीब न अगा बात अ को आशु पुरे तबाइक दुल दूल जया आशु जार दय पनी महापाले जाए विपस्तन ध्यान भावना गर्दा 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 अंटसा के भयत बन्दा के रिए एक रात मां अंतसा त्यो महापाले आफ नोयो मंक्स चक्छऊ पूर्न रूपमा चे अंडो नहीं भयो जती पिरा भ्हे पनि जती आँशु चरे पनि आखेरे त्यो महापाले आफनो अडिस्तान ले बिगारे न है न निरंतर रूपमा विपस्तना त्यान अभ्यास करी रहे अंत के महाँपाल स्ज़या मंग्सा चाहिये गुमय और अ सिभा मंग्सा चाहिये होगता के गुमुंत मुटक्पन्धफजया या कि यसे ना dalam पते उनुनेम में आपन्ध 2 म दिडए अन्त सब येदभी उसले मंग्सव चच्चु गुमाये तर धर्मचच्चु लाब गरे दिये ये सरी मंग्सच्च्चु लाई त्यागेर धर्मचच्चु लाब भयो भनेको मटलाव चैं माहापालले वहान बुद्दको सासं मा और्हन्त फ्ललाई प्राप्त करिली मार्गफल मा त्रेव अईना वाले तो अरंत फल अईना मार्गफल माई परच अरंत पनी सब बना स्रेश्ट फल अरंत फल लाईने महापाल ले प्राप्त गरिली ये शरी विपस्तना ध्यान भावना गर्दा खेरी जुन आफ्टो अडिस्थान चत्यो अडिस्थान मा रहेरा महापाल ले प्राप्त अभ्यास गरे को कारण ले गर्दा खेरी मंग्स चच्चुलाई त्यागे तापनी आखिर मा तर्म चच्चुलाब गरी संपुर्ण कित है कि देस्थी उषकाच्यी शोग कर्मिनिंधिसो अरूले प्राप्त को भीएण अ का भिख्षातन को लागी महापाल लाई पहन तो प्रुशातन को लागी समयप भयु उप्रिछातन जान को लागी तैयार हुनु भ्ला पने रचम खवर गर्दा केरी महापाल ले ती सख कर्मी बिक्षुवर लाए क्ये भनेता बंदा खेरे ए आउसो ए आईस्मान अरो आउसो हरो मां आजा पिक्छातन आउना सकती ना किना ता बंदा केरे अव उस्वागा अव मंगस चच्चुने छाई ना बने आउ कसरी पिक्छातन आउसा किसेले तपयाहर मात्रे जानो खला आजा देखिमा पिक्छातन जान शक्ति ना अवस्था चाई ना बनेर बंदा केरे टी सख कर्मी बिक्चु अरले पनी किना चाई आव पिक्छातन जान सकती ना बने को हला बंदा खेरेता महापालको ता आखा नहीं के कि मंख्रक्शाशंत चाहिं भीक्षु ले आफनो मंख्षच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् पर अम्रों आजञा को चाहिए चप्कु पाल वनोगार्ट्य में पर सुंब्सक्य को चाहिए चुक के ओंगार्णले करणगे केर दिशाय दॉस्राइड पर नीयुद्सकु दो अपर खाके दो पर शोल्येफ के और दो ऊपर नुद्सका नुद्सक्ष भूंगे को ड्रेस प् पाल भंधे लाई सहकर्मी चिंता नगर नुश तपाई भीक्षातन जानव न सकेता अपनी आमे छौ आमे ले भीक्षातन जाए लियर आये पनी तपाई ले खाउने चुँग भने राजाई सहकर्मी साथी अब ठाड़स दी तेसरी भीक्षातन जानडा खेरी त्यां का बशि प्राप्त गरे को जुन चें अवस्ता थाप आई सके पची सबय त्यां को बासंदारों पासको बासिकार ले जहां महापाल भंदे चक्कुपाल भंदे बसे रहनों उन्तियों केहीं जलपान को वजन को व्यवस्तागर्ण भयो त्यों तीन मैना बसे को शमय मां ग्रुद पनी समय बागी चहा थो समय मां अब अब सभाई सहकर्मी विख्चू हरूलाई त्यों चक्खु पाल त्यों महापाल भंदे ले अब उसको काम भन पाने को क्य रहनों गयता पंदा परने काम तो उसले गरी सक्काई सक्के कुछ आइना तेसे ले चाहिए किया तीन मैना को जुन बर्षावास मां जती पने समय बाकी चाहिए त्यों समय मां चाहिए महापाल चक्कुपाल भिक्षुले अब आपना सकर्मी भिक्षु हरु लाए धर्म उपदेश दिधही आखिरमा तीन मैना तेहां बिताए महापाल यानी चक्खोपाल को धर्म उपडे सुने र अंत स स कर्मी सब्बई साथी दना भीक्षो हरू पनी अंत स तिन मैना पचे सब्बई भीक्षो हरू लेचें के प्राप्त गरी लिए और अंत फल प्राप्त गरी लिए ये सरी महा है पालám चक्खो पाल को कारण ले कर दा खेरे आफूले मंग्शले प्राप्त गुमाहाथ आता पनी अर्म चक्खोप्राप्त गरी लिए र अंत स सब्बई भीक्षो हरूलाय पनी धर्माचक्खो प्राप्त गराउण को नेमेत त्यों महापाल्ण चक्खोपाल भं प्राप्त गर्न गरी लेगा रप्राप्त गर्न सक्ने भयको कारण ले तो भीक्षु को नाम है केर हना गयो तो वन्दा केरी चक्खु पाला भीक्षु वने रहना गयो रहन्त सब्सक्राप्त गर्ण गर्ण बुद्धकान जानुब भयक्षु अब त्यों चक्खु पाल भंधी जसले चैंब रेक दिन इसमें ती प्रुभक्त चंकर्मन करनुब दिए भवान बुद्धला व्यत्न जानू वुद्धाकेरी त्याний में नाम होां पानी पर को समय मां जुन थामाँ चाहें चक्खु पाल भसी ट्यों थाममां चैनि bene है आप पनी पर को कार लोग्तよね आप बाइर मां नीशी के निस्की हुँ और श नीकारन ले गर्दा यो चाहिए अवा तरी पानी परिड़ेको कमिला रोपनी के बारे निस्के को चक्कुपाल बंदे ले देखनू भायन अना आखाने नवहेगो और जाहिए अनि चंकरमन घरदा खेरी यो पाईतालाले कमिलाहरोपनी के भायता कीची हे कीची हेर मारे अना क मिला देखे न अन्य के भीक्ष्य हारली जाए चंकु पाल भन्दे को जाए अली कती हामरो पासावात भन्ने हो बने चाइए गुणाष्यो कर्ना अले भावान जुगें पुद्ध कहा गैर एर नोस भावान सास्ता यो महापाल यो चंकु पाल भन्दे यस्तो पानी पर समय मां चंकर्मन घरे रहन तेत्र प्राणी हरु प्रानी हरु प्रति मैत्र करूना नराखी कन प्रानी हत्या भाहिडे गो देखिन छो यह अलेकते नसाम ने पुरा हरु भयो भनेर जाए कि भिख्षु अले भागान भुद्ध लेग गुनासो गरे किना बन्दा घ्रे सब आहिले भनना थालियो के त्यां पुराहरो जायां कि आयो पुलाएको मतलब चाहिए चक्कु पाल बंदे यह चाहिए पानी परते घ्र मारेकत आमा चंकर्मन गरेर कमिला अरो किची एरा त्य को मिला हो चाई और छाइब पाहिटाल्या थार तियो मरिड़ने भय *** भधकरने जालव कारवएलों तेस सती पाई चिफशत बतली है peoples शेट ल्वीब है अबげे किफशता हाई तिम ई static मा उट फंगर 220 बैंदे वस्व है और अच फाइड लए किट थाम मागbon 같은데 May Pfizer इनी रहाँदा इनी रहेको समय मा टो कमिला हारो किची यह रहाम्रे को चाए घर 10 अनु आ दिखा il सुन्य को कार्ललाए अमिले तबनेको यो पन्ना आएको वर एरु भशे ले पने Grandmamal करूले चपालले चंकरमन गरेहर कमिललाहर किमङको इखेका चयेगाouter उत्रह भी चपालले पहने यिभी तो हमें करते को च्पालले प Greece कोजाशितनी अध्ये सब्सक्राइट ने किमङकँ और MA ban कुली कोश्या थे फोगे नहीं उत्रहत प्राने लार्णार चक्खु पाल भनेको चे आश्रव छे भई सके का भिग्षु जसले संपुर्ण डुखबाता मुक्त भईर निर्वान धर्मलाई सच्छाटकार गरी सके का आश्रव छे अरहंत भिग्षु जसले चे आपनों चे मंग्स चक्चुलाई त्यागेर धर्म चक्चु प्रात गरी लिए का ठेस्ता भिक्शु हरोले कहीलेपनी प्राने हरोको घत्या गरे चेतना लेर उसले कार्य गर्ना सक्ता इन न शरीरवात गरना सक्च जन मन जन अ उसले आरोको घत्यागर ने स downwards सक्चु. उस्क्षुपाला भीख्षु भनेको जै आत्ष्रो छे वेरा अरंध वैसके का भीक्षुहरों। लोब द्वेस मोह रहिट भई सकेका विक्षू उन्ट जसरे तीमी और ले जये त्यों चक्खु पाल भिक्षू ले कमिला अरला कि तेर मरे को देखे का छैनो तेशरी नहीं बिक्षू ले मंक्षच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्चु प्राफ्त गरे शाइस ना उन्हीं इन पहिसक्ते है युआन पयों है । पहला लॉआ गत्छी कि विघ्शक्ष राप्ता ङस्था अस्थ प्रास घर्या सकते है कि युजा मिजाता मिनलाई है भवान से था पूसया है वसनु पर्यों, अरहन्द वीक्षु हरो पने तिसरेचे अंधो भहर वसनु पर्णो को कारण के ई छकी, बने रती विख्छु अरले पहवान बुद्ध ले शौन्द गरी पहवान बुद्ध ले क्ये भने ता बन ता खिरी ए विख्छु हरू अहिले यर्दा खिरी चक्छु पाला भिक्षु ले, मंग्ष चक्छु लाई ट्यागेरा धर्म चक्छु प्राप्त गरी लिये, यदे भी अरहन्द उनसक्ने तिस्तो सामत्त वान भिक्षु बनी अंदो भैर बसनू पर्यो, तर येसको कारण छ, ती भिक्षु अले सोन्न बयो, भगान सास्ता, क् कारण ने गर्दा खेरी तिस्तो अहन्द फल प्राप्त गर्न सक्ने छेमता वान भहिकन पनी आखिरत अंदो भैर बसनू परेको कारण की होला, पनेश्वत नुदा खेरी, भगवान बुद्धल की बन्नू भैता बन्दा खेरी, ये विक्षु हरु, कर्म रा कर्म को फल, हा हूंतको दुझे नुद्धल को छोगोन दौन मोः मिद्धल कितो की कारण की बन्न है के जीड़ दल झांद लेक भागवान बुद्द ले ती बिक्षु अरुले पत्ता है ती बिक्षु हरुले भागवान सस्ता कश्तो कर्म गरेका रहेचन त्यों चक्खुपाले बिक्षु ती भीक्षोहरूलाई पहला को जन्मको योडा कटना भीक्षोहरूलाई सुनाये आज एता पनी आमरो बत्ती नभयको रहे चा याँ छे लैप्तप मा पनी अवस छा मिनिट मा थे बागी चाजस्त चा पल्दे को चाई यहां बत्ति आया वने थी गई शा नत्र वने यहां लैप्टप मा चाई लाइने बागी रहे न चा तेसे ले मचार चाड़ा पढ़नो पढ़ला आजा यहनो ता बत्ति ने शाई ना अब की गरने अब क्या दाओ रहे वान बुद्ध ले थी पिक्शूअर लेक शरी चैने अब चैने अब विगट को अटिट काल मा टेसको कस्तो कर्म विपाक को कारले टेस अंडो भयर वस्नु परेको भनने चैने अब योड़ा चैने अटित समय को यहड़ा खटना घटे चो अटित समय मा योटा कस्तो गतना घटेको थे योता बंदा खेरी योता परिवार मा आखाको रोग को कारणले करता खेरी धेरी दुखकस्तो भगी रहेको योटा योटा ग्रेस्ति थियो ना त्यों ग्रेश्टी अरले चें अब आफनों चें आखाको उपचार घर्ण को निमित्त एक जना बैदे लाए उपचार गरे दिनु भणेर चें अब अन्रोड गर्डा केरी त्यों बैदेले पने आफनों अउसदीत साराई बलियो आईना जुन शुके रोग पने जुन शुक कारण टे टेरे टुको बोग गरी रहेका थे तीस्ता जाएं त्यों रोग इले क्ये वन्हें त बन्दा गेरी यदी मेरो यह आखार पर निको पारी दिनू भणे मश हीट मेरा च्राचकरी दिने घरी दासधी भणे चुछ यो आखाले प्राइगर्णा केरे मला ये ती जिन्दगीमा कस्त वयो ये ती पिडा भयो बंड़े उसले प्याच चे क्या थाले अतर बंड़े यो मात्रा रोग निको भयो बंद बरो दास दासी भयार बसनु पनी शुख नई होंच यो आखा को रोग निको नुट नै मलाय चाहन मलाय मन यो रोग निको भयो बंड़ दास दासी बजना पर DOC ृटकि दः deo ढुक पनी ये त्यो बंडा फोन ध॥ां किसे pricing निपार न साके आंडाय मन चेज़ेकिए बंड़े पोलार चेंла अउसले उपाचार गरना थाले ती इशहां बंद फे उपाचार गान्वार्ना थाली आखा को रोग होने टियो ब्यक्ति ले आखा देखी न थालियो तुरंत का तुरंत ही जाए आपनो आखा रोग नीको वह बशे उसले तो पहला आखा भुगदा खेरे पो तपाय को चाहे रोग नीको पातियो वह ने मत अबे दास दासी बनना पुंहें तयार शार आरो सभरे डिए। तरवे फने तो आखा निको भाई सखेयो उसको मोझे नद असको मुझना कराए। चाला कि के अध्यायों उसले की जगता है। असको बाप सखेयो ոै तो को लांगी मेल नद आस दासीài मुझा हुगे ज़िंगा को सबस्कों ऍसको मनमाु से कि आयो है। यह पिएए जेकली शेया लिए ऑख निको हुने उसले ठाव है रहे नी चाह रहे और तो आखा को रोगी माण में लागी सेवाट हुने वने को आखा नीको भया को प्याइस का फ्याम अपकॉ प्येसले उसले आका निको भय पनी उसले की जवाब देता बना खेरी? कहाँ हुन? तपने की अउसति प्रयोक घरेता मेरो आका « चांजने विगदे र गया चांजने मारा दुख चांजने कस्त भय mo मेरो ह набेतम भय को मेरो आँखा निकोल पार्दियु जरिए जन्वु सान्मु को क्योशिकिपूर oncology थे शे backup winter vert het इससाि Αॉसदि नोपर निकाश ब derniíveidente पक्कया मीरो् कुछ्षो लगे लेग फ्यालो फेल भयागएum इनको राम रो आउसदी से राहे को आखा ठीक पारी दिन चुनि पने रा अंटा सत्य बैदेले चैने मन मा चें टेस्तो रिश राहतेाई। क्ये गरी दिदहीं बंदा खेले। करके जें आ ऐक . पैर्ट पलता त्यों आखा मा त्यों आउस्व disaster राखियो पनिjud आखा सत्य के अंड्रो होने। कई ले पनि आखा न देखीने आई न तेस्तो युटा 20 रूपी चाई तेस्तो आउसदी भने रा त्यो बैदेले त्यो आखा को रोगी मान चेलाई अंत मा तेसरी चाई आउसदी दिये बची अब उसले बनि आवर आखा चाई आवर निको भाय को चाई न बने को कारण ले र साथ्चा या की आँखा थीक भाई सगे ब्यकति बख्यागी को फिक बहला मेंने भासा बले निको एकटो यको तीड़ा पुले अंठासो र्रीश को भावलीद आचा अवसदी निको आउस Emm00 मा ख़ियो पुले ले खेह पुलर के और आउसले बनि आ सा ले सड़ॉकरा को लि साथ चेके अन्डो भए रख जीवन भर त्यों मांचे जें अवं अन्डो ने भए उसको आंखा सदा को लागए अवं कि भए कि खथन भय अवं साथ चेके ओ त्यों बवई देले आखिरत औरो को आंखा थीक भई सके को छबन्ने था उदा हुं दै अरखा को आखा लए साथ्चे कई ड्वेस्टित्र राखेर अंदो हुने आउसदी दियर आयको कारण ले गर्दा खेरी जुन त्यो बैदे छ यो बैदे ने अईले को चक्खु पाल भिख्षु हो त्यो भिख्षुले पहला एक पलत बैदे को रूप मा जन्म हुदा खेरी अरका को आंखामा सदा को लागे अंखा अंदो हुने आउसदी राखेर आयको कारण ले यो विभआक को कारण ले गर्दा के रही यो जन्म मा भिख्षु भहेर अरंत होनसक ने छमता वान भिख्षु पही कनपनी आकिरा त्यो अंदो भैर वस्नु परिको हो भनेर रापवा बुद्दले ओडा उपड़ेस धिनुव भय गोचा जुंसुख रृ करता एरCP मन भने को अगुवा भैरर रहां चा ళ્న్న leurs మహన్ మహోస్త్ పాడ 그래서 to do దుఏ పారి త్సింగు బిఆస్త్ పార్ను कि अवो जीजी ुखपनी पछी लागे र आऊंच निकार्म और ट्यों कर्म को खाइं तो मर्म को कारुएस व खाभकाव। विपाग चाई भग नहीं पर छ बने रहा भगवान बुद्ध ले त्यों भीक्षु अरलाई देशना गरनु भयो अन्यों विपक्षु अरले पनी किये भननु भयत हो ऐसतो भीक्षु घ्रा गरेरा अरंत होना शकने तैसतो चेमतावान भीक्षु अरूले पनी आफूले गरेरा आये को तैसतो कर्म भन भने रहे छ साथ से कर्म बने को चाएं कसा ही ले छोड़ दाई ना रहे छा कर्म को भल